नमस्कार दोस्तों, स्वागत कर रही हूँ आप सभी का ShikshaPravah में। तो ट्वेल्थ क्लास के बच्चों का था आज SOCIOLOGY का CBSE BOARD EXAM। अब आप लोग देख रहे हैं SOCIOLOGY की आंसर की paper solution, question paper analysis के रिगार्डिंग कोई वीडियो। तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा आपका SOCIOLOGY का Paper Solution। इसके साथ ही साथ अगर बेटा आप ShikshaPravah पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा और अपने बाकी सब्जेक्ट का सॉल्यूशन भी आप ShikshaPravah में देख सकते हैं। क्वेश्चन पेपर को साथ में रखेंगे और मिलान करेंगे अपने सही आंसर्स का। यहाँ पर आपको मिलेगा आपका सीयूईटी आप लोग देने वाले होंगे उसके रिगार्डिंग पूरी अपडेट्स। सबसे पहला क्वेश्चन है आप लोगों का, जनसंख्या के पराश्रित और कार्यशील हिस्सों की तुलना के लिए उनको मापने का क्या साधन है? ठीक है, तो इसका बिल्कुल सीधा, जो क्वेश्चंस बेटा आपके आए थे ना, सिंपल थे, इजी थे और डायरेक्ट याद करने वाले थे। तो ऑप्शन सी पराश्रितता अनुपात, जिसको हम डिपेंडेंसी रेशियो भी बोलते हैं। अब आपका सेकंड क्वेश्चन है, कथन ए, जातीय समूह सजातीय होते हैं, बिल्कुल सही बात है, अर्थात विवाह समूह के सदस्यों में ही हो सकते हैं, बिल्कुल सही है। इसका कारण है आर है, जाति की सदस्यता के साथ विवाह संबंधी कठोर नियम शामिल होते हैं। दोनों ही कारण सही हैं और एक दूसरे की व्याख्या भी कर रहे हैं। तो हम जाएंगे आ, किस पर, कहाँ गया ब्रश लिया था हमने, ये रहा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अभिकथन ए तथा कारण आर दोनों सही हैं और एक दूसरे की सही से व्याख्या करते हैं। बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, प्रत्येक समाज में कुछ लोगों के पास धन, संपदा, शिक्षा, स्वास्थ्य एवं शक्ति जैसे मूल्यवान संसाधनों का दूसरों की अपेक्षा ज़्यादा बड़ा हिस्सा होता है। यह सामाजिक संसाधन पूंजी के तीन रूपों में विभाजित किए जा सकते हैं। तो पूंजी को डिवाइड किया जा सकता है आर्थिक रूप में, सांस्कृतिक रूप में और शैक्षिक रूप में। नहीं बांटा जा सकता तो सोशल स्टेट्स में, यानी कि सामाजिक क्षेत्र में पूंजी को नहीं बांटा, मतलब सामाजिक, एक तरह से सामाजिक जो है वो पूंजी नहीं काउंट की जाती, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, जातियों में आपसी उपविभाजन भी होता है, अर्थात जातियों में हमेशा उपजातियां होती हैं और कभी-कभी उपजातियों में भी उपजातियां होती हैं, बिल्कुल सही कह रहा है। और इसको क्या ही कहते हैं, तो इसको कहते हैं ऑप्शन डी, खंडात्मक विभाजन। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता रंग भेद की एक नीति का तत्व नहीं है? तो भूमि के स्वामित्व से इनकार, दक्षिण अफ्रीकी नागरिकता से इनकार, मिश्रित विवाह की अनुमति या फिर ऑप्शन डी सरकार में औपचारिक आवास से इनकार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, मिश्रित विवाह की अनुमति। ठीक है, ये रंगभेद की नीति का एक तत्व नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राष्ट्र के एक अनूठे किस्म का समुदाय होता है, राष्ट्र से संबंधित गलत कथन को चुनिए। वर्णन करना कठिन है, परिभाषित करना कठिन है। देखिए बेटा, बहुत ही सिमिलर से दो यहाँ पर उन्होंने दिए हैं, क्वेश्चन को टफ बनाने की कोशिश की है। तो ये वाला और ये वाला तो बिल्कुल सही कथन है। अब वर्णन करना कठिन है और परिभाषित करना कठिन है, इन दोनों में से कोई एक होना चाहिए। तो ये जो मैं आपको बता रही हूँ सिक्स का ए, ये मैं मेरे अकॉर्डिंग बता रही हूँ कि वर्णन करना कठिन है, हो सकता है। और बाकी अगर इसका सही आंसर आपको आता है तो बेटा कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ। इन्होंने कंफ्यूज करने के लिए ये दोनों ऑप्शन को यहाँ पे रखा है, ए और बी को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है, केवल एक अकेली राष्ट्रीय पहचान बनाए रखना जिसके लिए सार्वजनिक तथा राजनीतिक कार्य क्षेत्रों से नृजातीय राष्ट्रीय और सांस्कृतिक विभिन्नताओं को दूर करने का प्रयत्न होता है, यह कौन सी नीति से संबंधित है? तो एकीकरण की नीति से संबंधित है, option A. Question number eight है, दक्षिण एशियाई औपनिवेशिक नगर के एक प्रारूप के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो आ, मनोरंजन की सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी, बिल्कुल गलत है। उन्होंने क्लब्स बनाए हुए थे जो कि क्या करते थे, दोपहर में और इवनिंग में चिल आउट करने के लिए क्लब्स का निर्माण किया गया था। अनियोजित सड़कें, ये भी बिल्कुल गलत है, उनकी सड़कें बहुत अच्छी थी, नियोजित थी। और सी वाला ऑप्शन सही है, दक्षिण एशियाई औपनिवेशिक शहर के यूरोपीय नगरों में नागरिक सुविधाएँ उपलब्ध थीं और जबकि उनके बंगले भी बहुत विस्तीर्ण थे, अविस्तीर्ण नहीं थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ रहे हैं और नाइन है आपका कथन। तो औपनिवेशिक काल के नगरीकरण में देश के उद्योगों में समृद्धि देखने के लिए मिली, बिल्कुल मिली। और नए औपनिवेशिक शहरों का उद्भव हुआ, विकास हुआ, दोनों ही सही हैं। ठीक है, एक दूसरे की व्याख्या शायद नहीं कर रहे हैं और कर भी रहे हो सकते हैं, है ना। तो देख लीजिएगा क्या होना चाहिए। वैसे मेरे हिसाब से तो इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन फिर से एक कथन है। ये कथन वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, उसमें ये जो बोल की व्याख्या है, व्याख्या नहीं है करके बड़ा कंफ्यूज करते हैं। टेंथ में सरकार ने कोयले की खानों में कार्य की दशाओं को बेहतर करने के लिए बहुत से कानून बना दिए थे, बिल्कुल सही है। कई ठेकेदार मजदूरों का रजिस्टर सही से रखते हैं और दुर्घटना की अवस्था में किसी भी लाभ की जिम्मेदारी देने से नहीं मुकरते। ये दोनों सही हैं और एक दूसरे की व्याख्या भी लगभग कर रहे हैं। तो हम जाएंगे ऑप्शन ए की तरफ, है ना। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर इलेवन में ग्रामीण समाज में वैश्वीकरण और उदारीकरण के लिए क्या सही नहीं है?
तो सबसे पहले विश्व व्यापार संगठन में गैर भागीदारी, हाँ तो यही सही नहीं है, ठीक है। ये तो मुक्त अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होना चाहिए, आयात खोलना चाहिए, प्रतिस्पर्धा वैश्विक बाजार से होनी चाहिए, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होना चाहिए, ग्यारह का ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन उच्च प्रजनन दर के परिदृश्य में सत्य है? तो प्रतिस्थापन स्तर तक पहुँचने में अधिक समय लगता है, नहीं, कम समय लगता है, बहुत जल्दी प्रतिस्थापन स्तर तक पहुँच जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि उच्च प्रजनन दर हो जाती है। Question number thirteen, question number thirteen में आपसे पूछा गया है फिर से एक कथन, हड़ताल करना मुश्किल फैसला होता है, सही बात है। व्यवस्थापक अतिरिक्त मजदूरों को बुलाने का प्रयास करते हैं, कामगारों के लिए भी बिना वेतन के रहना मुश्किल हो जाता है, बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है बेटा, है ना, ए और आर दोनों सही हैं और सही से व्याख्या भी हो रही है। फोर्टीन, जहाँ तक सकारात्मक विशेषताओं का संबंध है, जातियों को उनके स्थायी तथा अर्जित विशेषज्ञों के अनुसार विभाजित किया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थायी विशेषज्ञ है? तो क्षेत्र, भाषा, शारीरिक विशेषता और पारिस्थितिक आवास, ये चारों चीज़ें आपकी, तीनों चीज़ें इंक्लूड हो रही हैं, सभी चीज़ें इंक्लूड हो रही हैं, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है बच्चा, संविदा खेती के समाजशास्त्रीय महत्व में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? तो अपने देशीय कृषि ज्ञान को निरर्थक बना देती है, ऑप्शन बी इसके अंदर शामिल नहीं है, ठीक है, बाकी तीनों पॉइंट्स सही हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह कथन है, सामाजिक आंदोलन किसी वृहत उद्देश्य की ओर निर्देशित होते हैं, बिल्कुल, और इसमें लंबा और निरंतर सामाजिक प्रयास तथा लोगों की गतिविधियां शामिल होती हैं। ये दोनों ही एक दूसरे की बिल्कुल अच्छे से व्याख्या कर रहे हैं और सही भी है, तो ऑप्शन ए वापस से इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है बच्चे आप लोगों के लिए, सामाजिक आंदोलन वर्तमान सामाजिक तथा राजनीतिक विन्यास को धीमे प्रगतिशील चरणों द्वारा बदलने का प्रयास करते हैं, तो सुधारवादी है ना, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन से जाति व्यवस्था के लिए सही है? तो खंडात्मक विभाजन तो सही नहीं है, इसके अलावा अर्जित परिस्थिति और अधिक्रम दोनों सही हैं, तो ये दोनों हमारे बैठ रहे हैं ऑप्शन बी में, तो एक और दो दोनों सही है। निम्नलिखित में से क्या प्रबल जाति को प्रबल बनाता है? तो मेरे हिसाब से सभी चीज़ें, भूमि सुधार भी जाति के लिए सही है, मध्यवर्ती पहचान भी, और बड़ी संख्या में राजनीति सत्ता में परिवर्तन होना भी। क्वेश्चन नंबर बीस है, कौन सा शब्द विदेशियों, दासों और युद्धों में पराजित लोगों पर लागू होता है? तो बेटा मेरे को बिल्कुल कोई भी आइडिया नहीं है कि किसी शब्द को ये लोग यहाँ पर यूज़ करना चाह रहे हैं, अलग-अलग अर्थों में अलग-अलग शब्द प्रयुक्त हो सकते हैं। तो 20 क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं लगता कि इसमें से कोई होना चाहिए, और अगर शायद होगा तो मे बी, मैं अपनी तरफ से बता रही हूँ, नॉट श्योर कि ऑप्शन बी शायद इसका होता अगर मैं पेपर लगाती, पेपर करती और पॉइंट लगा कर आती। लेकिन अगर आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। बाकी सारे क्वेश्चंस आपको पता है कौन से चैप्टर से आए हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस हैं तो आप लोग कर ही लेंगे, उनके आंसर आपको आते होंगे। और आपने अपने सभी एग्ज़ाम दे दिए हैं, बहुत अच्छे नंबर आप लोग लेकर के आए, अच्छे नंबरों से पास हों और जिस कॉलेज में जाते हैं, जिस कोर्स में जाते हैं उसमें आपका एडमिशन हो। इसी होप के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys.